हेलो फ्रेंड्स, आज अब आप लोग को mawa के recipe सिखाऊंगी। बहुत इजी तरीका से mawa बन के तैयार होगा। कम दूध में बहुत बढ़िया mawa घर पे बनाइए। तो इस तरह से देखिए, एक कढ़ाई पैन लीजिए, चूल्हा पर बैठाइए, चूल्हा को ऑन कीजिए और इसमें हल्का सा घी से गार्निश कीजिए। कढ़ाई पैन में घी लगाने से mawa चिपकेगा नहीं और बहुत बढ़िया परफेक्ट mawa बन के तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से इसमें घी लगा करके और तब दूध को डालना है। देखिए कैसे दूध छलक रहा है। तो ये लास्ट तक भी नहीं चिपना, चिपकने का डर है, बहुत बढ़िया बनेगा। इस तरह से बनाइएगा तो। अब इस दूध को गर्म होने तक छोड़ना है, फिर जब गर्म होके खोलने लगेगा तब इसको मीडियम फ्लेम करके कंटिन्यू चलाते जाइए। अब इस तरह से इसको चलाते जाना है बहुत बढ़िया से, चारों तरफ से इसको मिला मिला के चलाना है, जिससे mawa बहुत बढ़िया मिला जुला बन के तैयार हो जाए। तो हमारा वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारा mawa का recipe घर पे कैसा बना। इस तरह से mawa को मिला मिला कर चलाते जाइए, चलाते जाइए। 10 से 12 मिनट में mawa हो जाएगा रेडी। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा फ्रेंड्स, इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। देखिए ऐसे इस तरफ चारों बगल चारों साइड से ऐसे mawa चिपक रहा है दूध, लेकिन इसको छुड़ाने में ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत इजी से, इजी तरीका से छूट गया। और इसी तरह से इसको छुड़ा छुड़ा करके और बहुत बढ़िया mawa तैयार कीजिए। अगर घी कढ़ाई में नहीं लगाते तो इसमें दूध चिपकता, साइड में बहुत चिपकने का डर रहता है। तो घी लगाने के कारण है कि mawa बहुत बढ़िया बन रहा है और साइड में कढ़ाई में चिपक नहीं रहा है, लगने के बाद आसानी से छूट जा रहा है। देखिए कितना जल्दी कितना कम दूध हो गया। अब ये बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग mawa घर पे ही बनाइएगा। मार्केट का mawa बिल्कुल मुझे पसंद नहीं है। अब आप लोग को पसंद है या नहीं कमेंट में बताइएगा। मार्केट का mawa में बहुत कुछ लोग मिक्स करके बेचते हैं, इसलिए मैं नहीं लाती। मैं घर पर ही mawa बनाती हूँ ख़रीदा हुआ दूध से।
घर का दूध तो गांव में होते हैं, लेकिन बाहर में अगर आप ख़रीद रहे हैं दूध उससे भी बना सकते हैं। मैं उसी से बनाती हूँ। देखिए इस तरह से इसको मिला मिला के कंटिन्यू चलाना है, रोकना नहीं है, नहीं तो mawa बढ़िया नहीं तैयार होगा। इस तरह से चलाते जाइए, mawa बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाएगा। और इस मावे से अब आप गुजिया बनाइए, बर्फ़ी बनाइए, पीड़ा बनाइए, बहुत सारे मिठाइयाँ बनेंगे। तो इस mawa घर पे बना करके आप बहुत सारे मिठाइयाँ बना सकते हैं। तो इस तरह से घर पे ही बनाइएगा। देखिए कितना जल्दी तैयार हो गया, कितना बढ़िया क्रीमी क्रीमी सा mawa बन के हो रहा है रेडी, और कितना आसानी से छूट भी रहा है। तो एक इसमें ट्रिक ज़रूर लगाइएगा फ्रेंड्स कि कढ़ाई पैन में घी का गार्निश ज़रूर कीजिएगा दूध डालने से पहले। दूध डालने से पहले घी लगा करके ही दूध डालिएगा तो mawa चिपकेगा बिल्कुल नहीं। इस तरह से आसानी से बन जाएगा इजी तरीका से। देखिए कितना सारा mawa बन गया, बहुत बढ़िया कम दूध में। तो इस तरह से बनाइए और बहुत सारा मिठाइयाँ घर पे बनाइए। गुजिया के लिए भी, व्रत त्यौहार के लिए भी mawa बना सकते हैं इस तरह से। नवरात्रि के लिए भी mawa इस तरह से बना सकते हैं। अब चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और कमेंट में अब ज़रूर बता दीजिएगा हमारा recipe कैसा लगा। अगर पसंद आया होगा तो एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। हर दिन का एक recipe मैं देने के लिए तैयार हूँ, इसलिए सब्सक्राइब को किए बिना नहीं जाइएगा फ्रेंड्स। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। देखिए कितना बढ़िया से अभी जो कलछी में लगा है इसको चाकू के सहारे से ऐसे निकाल करके और mawa को अलग कर लीजिए। आसानी से निकल जाएगा चाकू के सहारे से। देखिए इतना सारा mawa हो गया रेडी, और कढ़ाई में भी नहीं चिपका है, नहीं कलछी में लगा है। बहुत बढ़िया mawa हो गया तैयार। तो इस मावे को recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे mawa ज़रूर बनाइएगा। बहुत बढ़िया mawa बन के हो गया है रेडी। अब इसको एक अलग बर्तन में रख लीजिए। अब इससे हर चीज़ आप बना सकते हैं। हमारा चैनल पर कमेंट एक करके, तब तक के लिए बाय बाय।